नमस्ते, ई विशेष भेंट Varta कार्यक्रम में आप लोग के स्वागत करत हैं जा। और ई ई कार्यक्रम में आज हमनी के संगे मेहमान के रूप में हवन Dr Azam Badar Khan जी, जे ऑर्थोपेडिक सर्जन हवन और specialist in knee and joint replacement. तो आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
नमस्कार मैडम।
हम्म, तो अ, Dr Azam Badar Khan जी, जैसे आप दुबई में बेस्ड हैं, थोड़ा अपने बारे में जानकारी देंगे?
अ, जी मैडम, मैं अ, <clears throat> दुबई में पिछले बारह साल से हूँ और अ, मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ। पटना जो कैपिटल है बिहार का।
हम्म।
मैं अ, मेरे फादर भी ऑर्थोपेडिक सर्जन हैं और मेरे अ, दादा भी अ, डॉक्टर ही थे।
हम्म।
अ, मैं यहाँ पे Prime Hospital Dubai में है, वहाँ पे अ, काम कर रहा हूँ और नी रिप्लेसमेंट मेरा विशेष इंटरेस्ट है और नी रिप्लेसमेंट में ज़्यादा मैं काम करता हूँ।
हम्म। हम्म, यानी अ, घुटनों का जो रिप्लेसमेंट है।
हाँ जी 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 बिल्कुल बिल्कुल आपने सही कहा। घुटनों का जो अ, बदलने बदलना जो कहा जाता है कि रिप्लेसमेंट उस पे मेरी ज़्यादा फोकस है।
हम्म, तो जब हम लोग इस विषय पर बात करें हैं नी रिप्लेसमेंट के बारे में, आप एक स्पेशलिस्ट हैं, आप हमें बताएं क्या सभी को नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत होती है?
जी बिल्कुल नहीं।
हम्म।
नी रिप्लेसमेंट एक अ, ऐसी चीज़ है जहाँ पे अ, सभी लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ती है, मगर ये भी सच्चाई है कि घुटना नी रिप्लेसमेंट अर्थराइटिस का ही एक एंड स्टेज है, परमानेंट ट्रीटमेंट है, तो सभी लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हम्म।
अ, आप अगर उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं कि अगर आप अपने घुटने का अ, अ, ख्याल रखते हैं, ध्यान रखते हैं और उसके बारे में आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं और उसको उसके डूज एंड डोंट्स जो कहा जाता है, जिस जो चीज़ आपके करने से घुटने ख़राब होने के ज़्यादा चांस होते हैं, ज़्यादा दबाव पड़ता है, उन चीज़ों का आप ना करें तो बेहतर होता है। और और एक्सरसाइज रेगुलरली करते हैं तो इससे आपके घुटने काफ़ी टाइम तक सही रहते हैं।
हम्म, तो ये बात कहाँ तक सच है कि कहते हैं कि नी रिप्लेसमेंट जो है वो अच्छा नहीं होता है?
<laughs> अ, जी ये अ, पुरानी कहावत है, मैं यही कहना चाहूँगा। और अ, <clears throat> ये कुछ वजहें हैं जिनकी वजह से नी रिप्लेसमेंट को नेगेटिव तरीके से देखा जाता है आज तक, जबकि आज के दुनिया में नी रिप्लेसमेंट सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल सर्जरी है और सबसे ज़्यादा पूरे दुनिया में किया जाता है। और इसके के साथ मैं ये डेटा आपको देना चाहूँगा कि अमेरिका में जो वहाँ का यूएसए का डेटा है कि आ, 2020 में वन मिलियन टू हंड्रेड थाउजेंड मतलब लोगों का नी रिप्लेसमेंट हुआ था। अगले पाँच साल में मतलब दो 2025 में वो बढ़ कर के दो लाख और बढ़ जाएगा।
हम्म।
उसके बाद के पाँच साल में छः लाख बढ़ जाएगा, ट्रिपल हो जाएगा वो।
हम्म।
और 2040 तक वो डबल हो जाएगा। मतलब अभी आज के टाइम में अगर डेढ़ लाख हो रहा है तो वो साढ़े तीन तीन लाख, साढ़े तीन लाख नी रिप्लेसमेंट होगा। तो ये डे, डेटा जो है, मैं ये कहना चाहूँगा कि आज के टाइम में नी पेन और अर्थराइटिस जो है एक तरह का महामारी है हमारे जनरेशन के लिए। न्यू जनरेशन में ये एपिडेमिक, जो इंग्लिश में हम लोग कहते हैं कि एपिडेमिक होने वाला है और हो रहा है, ये डाटा सजेस्ट करते हैं।
हम्म।
ये मेरा कहना नहीं है, ये पूरे दुनिया के हर कंट्री के जो डेटा बन रहे हैं और उनके हिसाब से ये नी का प्रॉब्लम दिन ब दिन बढ़ता जाएगा और नी रिप्लेसमेंट के नंबर्स बढ़ते जाएंगे हमेशा।
तो जैसे आपने ये डाटा दिया, आप बोल रही हैं कि ये बढ़ता जा रहा है और बढ़ेगा, सालों दर साल बढ़ता जाएगा, क्यों? इसके पीछे कारण क्यों है?
इसके पीछे कारण ये है कि डब्ल्यू एच ओ का ये एनालिसिस है। उन्होंने 2014 में ये डेटा दिया था कि आ, हमारे पॉपुलेशन में 10 परसेंट मेल और seven eighteen seventeen to eighteen percent female को अर्थराइटिस होने के चांसेस हैं जो कि 55 इयर्स से ऊपर हैं। तो वो डेटा जो है उसके हिसाब से, क्योंकि 45 से लेके 65 के एज ग्रुप में लोग ज़्यादा एक्टिव हैं, ज़्यादा एक्टिव लाइफस्टाइल है, जिसकी वजह से उनकी डिमांड भी ज़्यादा है और एक्टिव रहते हैं। वो उसका असर जो है हमारे घुटने पे ज़्यादा पड़ता है और जिसकी वजह से फिर वो घुटने ख़राब होने के ज़्यादा चांस रहते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि घुटना क्यों ख़राब होता है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। एक तो हो गया कि लाइफस्टाइल, एक्टिव लाइफस्टाइल। हमें लगता है कि हम और हमारे कल्चरल कुछ चीज़ें हैं, जैसे हम किसी भी धर्म से हमारा ताल्लुक़ है, चाहे तो हम हिंदू हैं तो पूजा पाठ के लिए हमें घुटना मोड़ के बैठना पड़ता है, मुसलमान हैं तो नमाज के लिए बैठना पड़ता है। उस हम काफ़ी देर बैठते हैं उसमें। ये नहीं है कि हम दो मिनट या तीन मिनट ही बैठते हैं, उसमें हम आधे आधे घंटे तक एक एक घंटे तक बैठते हैं, जिसके वजह से जब घुटना हमारा बेंड रहता है, मुड़ा रहता है, उसके कार्टलेज पे ज़ोर पड़ता है और वो ज़ोर पड़ने के वजह से कार्टलेज ख़राब होता है। देखिए, नी रिप्लेसमेंट होता क्या है? ऑस्टियोआर्थराइटिस जो हम कहते हैं, वो एक उम्र का तकाजा है कि उम्र के साथ आप जिस तरह से इंसान उम्र दराज होता है, आपकी ज़िंदगी बढ़ती जाती है, मगर आप कई बार एक मैं छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा कि आप एक किसी 40 साल के इंसान को देखेंगे तो वो आपको बाहर के हुलिये से वो 60 साल 70 साल का दिख, दिखेंगे फिज़िकली, और कोई 60 साल 70 साल के भी इंसान को देखेंगे तो बहुत एक्टिव, बहुत अच्छे दिखेंगे। तो वो ये है कि एजिंग सबका होगा, मगर किसने कितना अपने बॉडी पे ध्यान दिया है, डाइट के हिसाब से, एक्सरसाइज के हिसाब से, अपना ख्याल रखा है, उसके हिसाब से डिपेंड करता है।
हम्म।
तो नी का ख़राब होने का अर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस हम जिसको कहते हैं, वो इन चीज़ों पे भी डिपेंड करता है काफ़ी कुछ।
हम्म। तो अ, डॉक्टर जी आप हमें ये बताएं कि जब हम लोग कहते हैं नी रिप्लेसमेंट यानी घुटने को ऑपरेट करके रिप्लेस करते हैं, कैसे करते हैं?
<laughs> जी जी, ये आपका क्वेश्चन ये आ, है ये आ, कि नी रिप्लेसमेंट मतलब घुटना बदलना। घुटना बदलना का शब्द जो है वो सुनने में बहुत भारी शब्द लगता है और कोई भी इंसान रहेगा तो वो तो उसको पहला पहला चीज़ तो यही होगा कि डर लगेगा कि ये घुटना बदलने की बात कर रहे हैं। मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि मैं खुद रिप्लेसमेंट करता हूँ, मगर अगर मुझे अ, कभी अ, कराने की ज़रूरत पड़ी, ऊपर वाला ना करे कि ऐसा हो, तो अ, पहला चीज़ तो यही है कि पूरा बदलना एक सुन करके काफ़ी डरावना सा ख्याल आता है। बट नी रिप्लेसमेंट में होता क्या है कि देखिए, नी जोड़ जो है वो कैसे बना हुआ है अ, और उसका काम क्या है और उस पर कितना प्रेशर पड़ता है। घुटना हमारा जांग का जो आखिरी आखिरी वाला हिस्सा होता है और जो टांग का गोड़ का ऊपर वाला हिस्सा जो है, ओकरो मिला करके घुटना बनता है, घुंटा घुटना है। घुटना पे पूरा बॉडी का वज़न पड़ता है, तो कोई भी हम चीज़ करते हैं, इस्तेमाल चलना फिरना, खेलना कूदना, दौड़ना, तो उस पर घुटने पे जोर पड़ता है। वो घुटना जो है आप और उसको सपोर्ट करने के लिए हमारा जांग का जो मसल होता है, मांसपेशी जो होता है, जो जांग का होता है और गोड़ का होता है, वो उसको सपोर्ट देता है। होता क्या है कि क्यों, पहले मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा कि क्यों आर्थराइटिस इतना कम उम्र में क्यों होने लगा। जैसे कि पहले के टाइम में देखिए, आर्थराइटिस ऐसा चीज़ है कि आपको इंसान को उम्र के साथ होगा, वियर एंड टीयर है, डीजनरेटिव बोलें उसको या उम्र का तकाजा बोलें, तो उसकी वजह से आपके घुटना भी आपके वियर एंड टीयर होगा उसके।
हम्म।
तो आर्थराइटिस का जो होने का जो मेन चीज़ है कि उस पर ज़ोर पड़ता है और उसकी वजह से घिसावट होता है।
हम्म।
तो इसकी वजह से फिर हमें उसका बहुत सारा इलाज है जो मैं
हम्म तो अगर किसी को ये परेशानी है, अगर घुटने का प्रॉब्लम है, तो उस इंसान को ये ज़रूरी है ये रिप्लेसमेंट करवाना?
आ, ये बहुत अच्छा आपका सवाल है और इसका जवाब मैं पहले तो ये एक, एक, एक शब्द में एक इसमें बोलूं कि नहीं, हर इंसान को घुटना बदलवाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है, मगर उससे पहले बहुत सारी चीज़ें हैं कि हमें पता होना चाहिए कि हम क्या-क्या कर सकते हैं। चेंज करना एक ये लास्ट लास्ट ज़रिया है और या फिर आप कहें कि लास्ट उपाय है कि जब हम बिल्कुल हमारा क्वालिटी ऑफ लाइफ बिल्कुल ख़राब हो रहा है तो ही हम कर, करते हैं।
हम्म।
मगर मेरा मेन यहाँ पे इस क्वेश्चन पे बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका, इस पे कि मैं ये कहना चाहूँगा कि हर इंसान को मेरा आ, मेरा मेरा जो आ, मैं सबको ये कहना चाहूँगा कि आपको जब से आ, पता चले कि आपके घुटने में अर्ली शुरुआती अर्थराइटिस शुरू हो रहा है, आप अपने डॉक्टर के पास जाते हैं, मगर डॉक्टर के ऊपर टोटल डिपेंडेंट या उस पर नहीं आप वो करें। आपका भी आपका आपका बहुत सारा उसमें ड्यूटी है।
हम्म।
फिफ्टी परसेंट अगर आप अपने आप को ख्याल करेंगे, जिस दिन से आप रियलाइज़ करें, तो वो उस दिन से आपको ये समझ में आएगा कि घुटने का एक्सरसाइज करना और टोटल डॉक्टर पे ऊपर डिपेंडेंट नहीं होना।
हम्म।
आप अगर रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं और जो सप्लीमेंट्स है वो लेते हैं, तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको करने से आप नी रिप्लेसमेंट को पंद्रह साल बीस साल हो सकता है कि कभी ज़रूरत ना पड़े अगर इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं। इसमें मैं एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगा कि अभी एक महीना पहले मैं Mount Everest base camp trekking के लिए गया था, दूसरी बार गया था।
हम्म। हम्म।
पहली बार मैं पाँच साल पहले खुद के मैं थोड़ा सा एडवेंचर में भी रहता हूँ और इन चीज़ों पे तो मैं गया था। हमारे साथ इस बार राजेश जी रा, उनका पूरा नाम राजेश कुमार सिंह है। वो आ, हमारे लखनऊ से बिहार के पूर्वांचल वहाँ से हैं। उन वो मेरे साथ गए थे। उनको पंद्रह पिछले पंद्रह साल से अर्थराइटिस है। उनका उम्र पचास पचपन के आसपास है, मगर उन्होंने अपना इतना ध्यान दिया है शुरू से ही, जब से डॉक्टर ने उनको बताया कि आपको इसका है, तो वो काफ़ी एक्सरसाइज करते हैं, अपने मांसपेशी को मजबूत रखते हैं ताकि जोड़ पे कम जोर पड़े। और सबसे वो मेरे साथ बिल्कुल एंड तक दस दिन तक ट्रैकिंग करके, डेली हम लोग सात आठ घंटा ट्रैकिंग करके करके और बेस कैंप माउंट एवरेस्ट के बेस, आप समझ सकती हैं कि माउंट एवरेस्ट के बेस कैंप तक गए। तो उनसे अच्छा एग्जाम्पल मैं आप लोगों को वो देखना चाहिए। हमारे मेरे सोशल मीडिया पे उनका सारा इंटरव्यू है, हर रोज़ हम लोग इंटरव्यू कर रहे थे और उनसे मैं क्वेश्चन कर रहा था कि उनको कैसा फील हो रहा है और उनका क्या मैसेज है दूसरे लोगों को। तो उनका थ्रू आउट यही कहना था कि मैंने डॉक्टर आपका मशवरा था एक्सरसाइज करना और उसको मैंने ध्यान दिया है और आज के दिन में पंद्रह साल से ज़्यादा हो गए हैं और मुझे घुटना चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। मगर उनका एक्सरे देखेंगी, उनका घुटना का एक्सरे देखेंगी तो बिल्कुल ख़राब हो चुका है।
हम्म बिल्कुल, बहुत अच्छा एग्जाम्पल आपने दिया। लेकिन जैसे आप यहाँ पर बता रही हैं कि उस अ, व्यक्ति ने माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की लेकिन उतरने के बाद उनको कोई दर्द नहीं हुआ?
जी हम्म। आ, नहीं, देखिए जाने में भी दर्द हुआ।
हाँ।
मैं ये नहीं कहना, हम हम बहुत बहुत बढ़ा चढ़ा करके हम बात नहीं करना चाहेंगे। जाने में उनको तकलीफ़ हो रही थी, मगर आप समझ रही हैं कि डेली एक ऊंचाई, माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई 6000 मीटर के आसपास है और वहाँ तक चलना, एक सी लेवल से वहाँ तक जाना, हर रोज़ ट्रैकिंग करना सात घंटे आठ घंटे, तकलीफ़ तो हर रोज़ के एंड में उनको होता था।
हम्म। हम्म।
मगर मेरा ये कहना है कि इंसान को, मनुष्य को जब से पता चले कि हमारा, जिस सिंपल सा एग्जांपल है ना कि जैसे आपका उम्र, आपको पता है कि हम आज बच्चे हैं, जवान हैं, फिर कल के दिन में हम जाके बूढ़े होंगे।
हम्म।
तो ये ये कुदरती भगवान ने, अल्लाह ने हमें बनाया है कि हमें बढ़ना है।
हम्म
मगर जिस दिन से आपको पता है कि हमारा घुटना को एक्सरसाइज करके उसको मजबूत रखना है, तो ये चीज़ें उन्होंने किया राजेश जी ने, जिसकी वजह से उनको था। और आने के बाद से वो वो कंटिन्यू कर रहे हैं एक्सरसाइज। तकलीफ़ होती थी मगर अपने आप को कंट्रोल रखा हुआ था उन्होंने।
हम्म जैसे आपने कहा कि केयर करना चाहिए सभी को।
जी, सभी को। मैं तो ये कहूँगा कि जो डेटा डब्ल्यू एच ओ का मैंने बताया कि आ, हर इंसान को फोर्टी परसेंट दुनिया के पॉपुलेशन को पूरी दुनिया की जो ग्लोबल पॉपुलेशन है उसके 40 परसेंट लोगों को at above the age of 65 chronic knee pain होता है।
हम्म। हम्म।
क्रॉनिक नी पेन का मतलब है कि घुटने का दर्द होता ही होता है 40 परसेंट लोगों को।
हम्म। हम्म।
तो ये कहने का मतलब है कि आपको जब पता है कि 40 परसेंट में आप सिक्सटी फाइव के बाद आएंगे और उससे पहले मैं बात कर रहा हूँ कि 45 से लेके 65 तक का वर्ल्ड डेटा है कि आप अ, आपको अ, मतलब उसमें 10 जो मैंने पहले बोला कि 10 परसेंट मेल और 18 परसेंट फीमेल फीमेल का अ, लोगों ज़्यादा होने का चांस इसमें रहता है क्योंकि उसकी तो दो चार रीजंस हैं कि हमारे घुटने पे फीमेल्स के घुटने पे ज़ोर ज़्यादा पड़ता है क्योंकि भगवान ने वो कुदरती ऐसा बनाया है कि जिसकी वजह से ज़ोर ज़्यादा पड़ता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं ये कहना चाहूँगा इस पर।
हम्म। तो हम आपसे एक आखिरी सवाल ये जानना चाहेंगे कि जब आप लोग ऑपरेशन करते हैं तो अ, कितना समय लगता है एक नी रिप्लेसमेंट के लिए?
जी। ये बड़ा ही बड़ा ही मज़ेदार मैं कहूँगा कि क्वेश्चन है आपका कि समय कितना लगता है।
हम्म।
जिस तरह से लिवर ट्रांसप्लांट, किडनी ट्रांसप्लांट के हिसाब से अगर हम सोचते हैं तो हमें लगता है कि ये तो घंटों घंटों लगता होगा, पता नहीं सात घंटे आठ घंटे कितना घंटे लगता होगा या छः सात घंटे। मगर आपको ये चीज़ सुन करके ताज्जुब होगा कि जितना बड़ा ये सर्जरी सुनने में लगता है, एक्सपर्ट हैंड में ये एक घंटे से डेढ़ घंटे के अंदर आप नी रिप्लेसमेंट हो जाता है।
हम्म।
तो बड़ा जो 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 डॉक्टर जैसे हम लोग रेगुलरली हर रोज़ नी रिप्लेसमेंट करते हैं तो घंटा डेढ़ घंटा से ज़्यादा एक घुटने को चेंज करने में नहीं लगता है।
हम्म। काफ़ी मज़ेदार है जो जानकारियाँ आप दे रहे हैं। तो इस
एक चीज़ मैं ये हमने काफ़ी कुछ नी रिप्लेसमेंट पे बात की, बट मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूँगा जो भी हमारे प्रोग्राम को देखेंगे कि मैं यहाँ पे नी रिप्लेसमेंट सर्जन हूँ और करता हूँ, मेरा मेन वही है। बट मैं यहाँ पे आज के दिन में ये इंटरव्यू करने के लिए आ, मेरा मकसद ये है कि लोगों को, हमारे लोगों को, जनता को ये मैं बताना चाहता हूँ कि देखिए, दो तीन चीज़ें मैं कहना चाहूँगा कि आपको जब से पता चले कि आपका घुटना तकलीफ़ शुरू हो रहा है, बहुत सारे उसकी वजहें हैं जिस पे आपको ध्यान देना चाहिए। एक तो आजकल के ज़माने में विटामिन डी डेफिशिएंसी जिसको बोलते हैं, विटामिन डी बॉडी में कमी की वजह से आपकी हड्डी कमज़ोर होती है और विटामिन डी हमारे बॉडी में आता है, धूप जब चमड़े पे पड़ता है तो विटामिन डी बनता है और विटामिन डी अगर नहीं हो तो खून से कैल्शियम आपके बोन में नहीं पहुंच पाता है।
हम्म हम्म
उसको हड्डी में पहुंचने के लिए विटामिन डी की ज़रूरत पड़ती है और ये विटामिन डी डेफिशिएंसी पूरे दुनिया में लोगों को है। उस इसी वजह से हमारे पूर्वज जो कहते हैं कि छोटे बच्चे को जो पैदा होने के बाद धूप में मालिश किया करें, उसका वही मकसद है कि आप उससे मालिश करते हैं ताकि धूप धूप पे पड़े और चमड़े पे जब धूप पड़ता है तो विटामिन डी बनता है। तो सबसे बड़ा एक तो वो वजह होता है कि विटामिन डी सप्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म
आप डॉक्टर पे मैं फिर से रिपीट करना चाहूँगा, कहना चाहूँगा कि आप आज के ट्रेंड ऐसा हो रहा है कि लोग अ, समझते हैं कि मैं डॉक्टर के पास पहुंच गया और डॉक्टर मेरा सारा ए टू जेड हमारा सब कुछ इलाज कर देंगे, दवा दे देंगे, फिजियोथेरेपी करा देंगे और ये वो एक्स वाई जेड सब कुछ कर देंगे। नहीं, ये मैं मेरा मैं अपने मरीज़ों को हमेशा ये कहता हूँ कि 50 परसेंट आपको खुद अपना ख्याल रखना पड़ेगा, अपने घुटने का ख्याल रखना पड़ेगा, जो कि है एक्सरसाइज करना, डूज एंड डोंट्स फॉलो करना कि आप घुटने को ज़्यादा देर ना बैठ मोड़ करके बैठें। आपको अगर आपको कहीं भी आपको रिलीजियस प्रेयर के लिए बैठना है, आप दो चार मिनट घुटने को मोड़ करके फिर बाद में आप उसको स्ट्रेट करके बैठें। ये नहीं कि मोड़ करके कंटिन्यूस बैठे रहें और मसल का एक्सरसाइज करते रहें।
हम्म
इसके साथ एक चीज़ और बाकी तो सप्लीमेंट्स वगैरह सब सभी डॉक्टर देते हैं। आजकल स्टेम सेल का बहुत महत्व हो रहा है इसमें, जो कि PRP platelet rich plasma stem cell के कहा जाता है।
हम्म हम्म
स्टेम सेल मैं एक छोटे से उसके हिसाब से समझाना चाहूँगा कि जब बच्चा माँ के वूम में बनता है और पैदा होता है तो वो जो आज जो जो कॉर्ड कनेक्टेड रहता है वो आजकल आपने काफ़ी देखा होगा कि प्रेगनेंसी के बाद, डिलीवरी होने के बाद ये कहा जाता है कि हम उसको प्रिजर्व करेंगे ताकि एम्ब्लाइकल कॉर्ड जिसको बोलते हैं, ताकि वो बाद में जा कर के उससे कोई भी बीमारी हो तो उसका इस्तेमाल करें।
हम्म
क्योंकि जो बच्चा बनता ही है वो एक सेल से पूरा बॉडी बनता है, उसको स्टेम सेल बोलते हैं।
हम्म
वो सेल्स हमारे बॉडी में अभी भी रहते हैं, हमारे खून में, हमारे बोन मैरो में और हमारे फैट में।
हम्म
उसको निकाल करके हम उससे जो अच्छे वाले सेल्स हैं उसको सेंट्रीफ्यूग करके और घुटने में इंजेक्ट करते हैं, जिसमें रीजनरेट करने का खासियत होता है तो वो रीजनरेट करने का सलाहियत रहता है, मगर वो सारी चीज़ें शुरुआत और मॉडरेट स्टेज में, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाने के बाद उसका बहुत ज़्यादा रोल नहीं रहता है।
हम्म, हाँ तो अ, Dr Badar Khan जी हम अ, दूसरे चरण के कार्यक्रम में इस पर बात करेंगे जैसे ट्रीटमेंट है क्या क्या जैसे और विकास हुआ है इस क्षेत्र में। इस पहले चरण में आपने बहुत सारी जानकारियाँ दी, इन सब के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं आपको।
धन्यवाद।
जी हाँ, जैसे कि आज आप लोग के काफ़ी जानकारी मिलल कि कैसे हमनी के चाहेला अपन घुटना के बारे में ध्यान देके, त जोन जोन जानकारी प्राप्त होल हमनी के मेहमान के जरिए उसे आप लोग के लाभ होई, हमनी यही उम्मीद करत हैं जा। त ई कार्यक्रम के पहले चरण के हइजे पर हमने विराम देवत हैं जा और एगो प्रोग्राम के संगे आप लोग से भेंट करब जा। नमस्ते।